नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज हम देखेंगे कि 365 बाती का दीपदान हम किस तरह से कर सकते हैं। आसान विधि से 365 बाती हम घर पर बना सकते हैं और कार्तिक माह में दीपदान की बड़े महत्व है। इस समय अगर हम 365 की बाती बना के दीपदान करें तो साल भर के समान पुण्यता पुण्य फल प्राप्त होते हैं, ऐसी मान्यता है। कार्तिक मास में दीपदान का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। कार्तिक मास में समस्त मासों में में से कार्तिक मास को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ये महीना भगवान विष्णु और भगवान शिव जी दोनों को बहुत ज़्यादा प्रिय होती है। मान्यता अनुसार कार्तिक मास में ज़्यादा से ज़्यादा दीपदान करना चाहिए। लोग पूछते हैं कितनी दीपदान करना चाहिए, तो मैं ये कहती हूँ कि जितना ज़्यादा आप कर सकते हैं उतना ज़्यादा अच्छा होता है। दीपदान के अर्थ होता है पूरे कार्तिक महीने में हमें दीपदान करना चाहिए। और दीपदान का अर्थ क्या होता है? अर्थ ये होता है कि अंधेरे में प्रकाश, यानी कि जहाँ अंधेरा है वहाँ हम उजाला कर रहे हैं, यही है दीपदान। जो पूरे कार्तिक महीने में नहाते हैं, व्रत करते हैं, स्नान तथा दीपदान करते हैं, उनको मेरा सत सत नमन। पर जो लोग पूरे कार्तिक के महीने में व्रत, स्नान तथा दीपदान नहीं कर पाते हैं, वो कार्तिक मास के एकादशी के दिन से लेकर, जो कि देवउठनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है तथा देवोत्थान एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, इस दिन से लेकर कार्तिक पूर्णिमा यानी कि देव दिवाली तक दीपदान करते हैं। इन 5 दिनों में स्नान तथा दीपदान अगर करते हैं तो पूरे कार्तिक महीने के फल उनको प्राप्त होती है। अब एक क्वेश्चन आता है कि हमें कितनी संख्या में दीपदान करना चाहिए, तो दीपदान आप 11, 21, 51, फिर 108, फिर 365 या 1.25 लाख बातियों का दीपदान आप कर सकते हैं। 11 बाती एक साथ लेके एक दीपक में जब आप डालते हैं और 11 बातियों का दीपदान करते हैं तो 11 बाती होने के कारण वो 11 दीपक के समान माना, माना जाता है, यानी कि 11 दीपक जलाने का पुण्य फल मिलते हैं। तो आज हम देखेंगे कि 365 दीप अगर किसी ने कोई जलाना चाहता है कि 365 दीप प्रज्वलित करना है तो वो किस तरह से करे। तो देखिए, कार्तिक मास के दीपदान के लिए हमने इस तरह का कच्चा सूत लिया है। कच्चा सूत बहुत तरह का मार्केट में आता है, आप किसी भी तरह का ले सकते हो। तो मैंने ये कच्चा सूत लिया है। कच्चा सूत पहले देख लेना, हाथ में लगाती ही बहुत अच्छे से ये टूट जाता है। और एक चीज़ मैं दिखाना चाहती हूँ, ये कितनी तार का है ये भी बहुत महत्व रखते हैं। जैसे मेरा ये कच्चा सूत अगर आप देख पा रहे हो तो देखिए ये 3 तार से बना हुआ है।
आई होप ये क्लियरली आ रहा है, तीन तार से बना हुआ है। मतलब अगर मैं एक सूत का ऐसे दिया बनाती हूँ, दीप, दीप बाती बनाती हूँ, तो ये तीन तार का बाती का समान होगा, तो तीन बाती इसको काउंट किया जाएगा। तो इस तरह से हम एक छोटा सा मैथमेटिक्स पहले समझ लें कि मेरा ये तीन तार का बाती है और अगर मैं इस तरह से उंगली ऐसे करके अगर 20 फेरे ऐसा लेती हूँ, यहाँ से शुरू करती हूँ, यहाँ से शुरू करके ये एक गोल को मैंने एक फेरा अगर काउंट करती हूँ तो ये दूसरे बार हुआ तो ये दूसरा फेरा हुआ, ये तीसरे बार में तीन फेरे हुए और इस तरह से चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। यहाँ तक मेरा बीस बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने तोड़ देती हूँ इसको। तो ये मेरा बीस राउंड हो गया। बीस में तीन तीन तार होने के कारण कितना हो गया, सिक्सटी हो गया, साठ। तो साठ फेरे हमारा ये बन चुका है। अब जो ये साठ बन चुका है, साठ को हम बीच में से कट कर देंगे तो ये हो जाएगा और भी डबल हो जाएगा। इसका मतलब ये एक सौ बीस बत्ती मेरा एक ही बार में बन जाएगी। तो देखिए यहाँ से मैंने सबसे पहले इधर से मैं कट कर देती हूँ और फिर इसको पकड़ते हुए दूसरे साइड से भी मैं कट कर दूंगी। तो ये जो ये जितनी बत्ती हो गई, ये मेरे बत्ती कितना हो गया, एक सौ बीस। इसी तरह का मैं बीस लेके और भी दो बना के रखा है। तो देखिए इसको भी मैं काट के इसको भी एक सौ बीस का बना लेते हैं हम, एक सौ बीस बाती और बना लेते हैं हम। तो यहाँ से ये कट कर दिया हमने और इसी को पकड़ पकड़ते हुए दूसरे साइड से भी हम इसको कट कर देंगे और ताकि हमें हमारी एक सौ बीस बातियाँ बन जाए। तो ये देखिए एक सौ बीस और एक सौ बीस कितना हो गया, दो सौ चालीस बाती हमारा यहाँ पे तैयार हो गया। और सिमिलरली एक और हमें मतलब हमें टोटल कितने बंच ऐसे बनाना है, हमें बनाना है टोटल तीन बंच ऐसे बनाना है। तीन बंच में हमारा टोटल बन जाएगा एक सौ बीस इंटू तीन यानी कि तीन सौ साठ। तीन सौ साठ बाती हमारी बन गई है और आपके सामने मैंने बना के दिखाया कि कितना जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए तीन सौ साठ बाती हमारा यहाँ पे बन चुका है। अभी हमें क्या करना है, पांच बाती हमें और लेनी है। तो इसमें ऑलरेडी मेरे तीन, तीन तार का है, तो मैं क्या करूँगी, इसमें से ऐसा एक राउंड लूँगी और यहाँ से तोड़ दूंगी।
तो मेरा यहाँ पे कितने बाती का हो जाएगा, जेहेतु डबल है तो छः बाती मेरा यहाँ पे हो जाएगा। इसको भी मैं बीच में से कट कर दूंगी ताकि सेम साइज़ का हो जाए। और यहाँ से मुझे एक तार निकाल देनी है, तो छः में से ये हो जाएगा फिर पाँच। एक तार हमने यहाँ से, ये देखिए ये एक तार जो है ये मैंने निकाल दिया है, तो ये हो गया मेरा पांच बाती। और तो ये पांच बाती भी मैं ये 360 बाती के साथ जोड़ दिया और ये बन गया मेरा 365 बाती। अब इस बाती को हम इसमें घी में डुबो के, अच्छे से घी में डुबो के हम इसको बाती को तैयार कर लेंगे। और 365 बाती मैंने इसलिए इसमें बनाया क्योंकि 365 बाती अगर आप मोटे धागे से बनाते हो तो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है। तो या तो कोई कोई करता है क्या, इसको अच्छे से बांध देते हैं। तो मेरे पास जो एक्स्ट्रा सूत एक था उससे मैं अच्छे से इसको बांध दूंगी। और जो जो धागे से मैं बांध रही हूँ उस धागे को थोड़ा सा हल्के से बांधना, क्योंकि ये कच्चा सूत है, बहुत जल्दी टूट जाता है। उसको एज ए बाती काउंट नहीं होगा क्योंकि उसको मैं बांध रही हूँ तो वो बाती के रूप में नहीं है। तो ये देखिए मैंने हल्का सा बांध दिया ताकि ये निकले नहीं। अब आप जब इसको प्रज्वलित करेंगे तो आपको 365 बाती का समान फल प्राप्त होगा। तो आप कोई बड़ा दिया ले लीजिए। देखिए ये दिया काफ़ी छोटी है, अगर मैं इस दिया में आपको दिखाती हूँ तो ये दिया बहुत छोटा है। तो 365 जब बाती लगानी होती है तो इस तरह का नारियल का ऐसा आधा टुकड़ा ऐसा नारियल का आप ले लें और नारियल के अंदर इस तरह से इनको डाल के रख दें। इसमें अच्छे से घी डालें या तेल डालें, जो भी है, घी और तेल डाल के इसको क्या करना है, भिगो के रखना है। कम से कम आप आधा घंटा पौना घंटे के लिए इसको ऐसे ही भिगो के छोड़ दें ताकि ये दिया अच्छे से भीग जाए। दिया के अंदर तक, बाती के अंदर तक तेल या घी जो भी आप डाल रहे हो बहुत अच्छे से पहुंच जाए। और यहाँ पे आपको ऐसे छोटा कर लेना है। फिर इसमें तेल डाल के आप चाहे तो विष्णु मंदिर में इसको प्रज्वलित कर सकते हैं, चाहे तो आप घर के मंदिर में, तुलसी स्थान में, किसी बहती हुई पानी में, नदी में, कहीं पे भी जहां आपको लगता है उस जगह पे आप इसको प्रज्वलित कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए आपके सामने मैंने बना के दिखाया, बहुत ही आसान तरीके से, एकदम बनाने के तो कई सारे तरीका है, लेकिन ये मुझे सबसे आसान तरीका लगा बनाने का, जिससे आप जो है 365 बाती बना के आप भगवान को दीपदान कर सकते हैं। तो जो लोग भी दीपदान नहीं कर पाए हैं इतना दिन से और लोगों को लगता है कि 365 बाती बनाना बहुत कठिन है, तो उनके लिए ये वीडियो है। आप चाहे तो इस तरह से बाती बना के आप दीपदान करें। कार्तिक के महीने अभी भी बहुत समय है, अभी भी काफ़ी समय है, दीपदान करने के लिए काफ़ी समय बचा है, तो आप इस तरह से दीपदान कर सकते हैं। और ये जो दीपदान करेंगे ये आपको बहुत ज़्यादा पुण्य फलदायी होगा, कि क्योंकि ये दीपदान जो है सारा पूरे साल भर का पुण्य फल देता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, अगर अच्छा लगा है शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और ऐसे और भी आसान आसान तरीके से हम किस तरह से हमारे कार्तिक महीने के पुण्य फल प्राप्त कर सकते हैं, इसकी बहुत सारे वीडियोस आने वाली है, तो जुड़े रहे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विदाई दीजिए। हरे कृष्णा, राधे राधे।